नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel CAD to Correct में। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपने AutoCAD में डिफ़ॉल्ट सेटिंग, जैसे कि हम किसी भी ड्राइंग को सेव करते हैं वो लेटेस्ट वर्जन में सेव हो जाती है, फिर उसे किस तरीके से ओल्डर वर्जन में सेव किया जाता है उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। आप वो वीडियो उसी लिंक पे क्लिक करते हुए आप वो वीडियो देख सकते हैं या ऊपर आई आइकॉन पे भी क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर किसी भी ड्राइंग को हम सेव करते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट यानी हमारी सेटिंग के हिसाब से अपने आप वो नए वर्जन में सेव होने के बजाय पुराने वर्जन में कैसे सेव हो जाए। तो फ्रेंड्स, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सपोर्ट करिए ताकि चैनल ग्रो करने में हमें मदद मिलती है। आपका एक छोटा सा सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करता है ताकि मैं इस तरीके के कंटेंट आपके लिए लाते रहूं और आप सीखते रहे। सपोर्ट करने के लिए आपको सिर्फ करना है, आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे दिए हुए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और उसके आगे दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि भविष्य में आने वाले उपयोगी वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे और आप देख के उन्हें सीखते रहे। तो हम देखते हैं वो सेटिंग किस प्रकार की जाती है। उसके लिए आपको दो तरीके से उपयोग कर सकते हैं। आप कहीं भी ओपन स्क्रीन पर राइट क्लिक कर सकते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आपको जाना है ऑप्शंस में। ऑप्शंस में जाने के बाद AutoCAD की by default option setting open हो जाएगी। उसमें आप जाएंगे ओपन एंड सेव पे। ओपन एंड सेव पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है file save, save as format. मैंने वो बाय अपने इसको पहले से ही 2004 में सेव किया हुआ है, इसलिए 2004 दिखा रहा है। अगर आपके पास 2004 में नहीं किया रहेगा तो आपका जो भी AutoCAD वर्जन होगा उसमें दिखाएगा। जैसे आपके पास 2018 है तो ये 2018 दिखाएगा। आप इस पर क्लिक नीचे जाके आपको कर देना है 2004 क्लिक। 4 क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद आप जब भी अपने AutoCAD में किसी भी ड्राइंग को सेव करेंगे तो वो 2004 में ही यानी 2004 के AutoCAD में ही सेव होगी, जिससे आपको आसानी से किसी भी को अगर आप यही ड्राइंग किसी को मेल करते हैं या किसी से शेयर करते हैं तो वो अपने AutoCAD में ओपन कर सकता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स और कलीग के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।